नमस्ते एवरीबॉडी। सभा में उपस्थित सभी गुरुजनों को मेरा बहुत बहुत प्रणाम। आज 12 जनवरी स्वामी विवेकानंद जी की जन्मतिथि। अपनी बात कहने से पहले मेरा बहुत बहुत आभार प्रमोद जी और उनकी पूरी टीम को इस अद्भुत मंच के लिए, इस अद्भुत प्लेटफॉर्म के लिए और इसको सिंक्रोनाइज करने के लिए स्वामी जी के बर्थडे के साथ, स्वामी जी के जन्मदिवस के साथ। मैं तकरीबन 15 मिनट आपसे बातचीत करूँगा। ये 15 मिनट आपके जीवन में कुछ अद्भुत परिवर्तन ला सकते हैं, प्रोवाइडेड अगले 15 मिनट हम लोग साथ में हों पूरी चेतना के साथ। मुझे अक्सर प्रश्न पूछने की बहुत आदत है, तो मैं पहला प्रश्न आप लोगों से पूछना चाहता हूं, इस पूरे संसार में कितने धर्म हैं? एनीबॉडी? इस पूरे संसार में, शब्द बदलते हैं, इस पूरे संसार में कितने संप्रदाय हैं? आप कह रहे हैं 3-4 हजार। Any other guess? Okay, ठीक कह रहे हैं आप। इस पूरे संसार में 3000 से ज्यादा संप्रदाय हैं। Fact number 1। Fact number 2, इस पूरे संसार में आज तक जितने भी युद्ध हुए हैं उनमें से मेजॉरिटी ऑफ the जो बड़े युद्ध हुए हैं उनका कारण भी संप्रदाय रहा है। और हम बात कर रहे हैं world peace की। इतने सारे संप्रदाय होने के बाद भी world peace अचीव नहीं हो पा रहा है, कहीं कोई फंडामेंटल मिस्टेक हो रही है। आज हम उस पर थोड़ी सी बात करने वाले हैं। एक प्रश्न और पूछना चाहता हूं आपसे। हर देश की एक शब्द होता है अंग्रेजी में brand identity. Do we understand brand identity? समझ? ओके। हर देश की एक ब्रांड आइडेंटिटी होती है, या भारत की ब्रांड आइडेंटिटी क्या है? Largest democracy, what else? Diversity, what else? Vasudhaiva Kutumbakam, शाबाश, what else? Okay, आप लोगों को थोड़ा पढ़ना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है, अध्ययन और करना चाहिए। I don't know what you guys do, but आप लोगों को थोड़ा पढ़ना और चाहिए। 10,000 साल से ज्यादा भारत की ब्रांड आइडेंटिटी एक ही रही है, वो है सनातन धर्म।
मेरे कुछ मित्र हैं मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स में, मुझे एक डेटा मिला उसमें से, जितने भी विदेशी भारत में आते हैं आज, 80% विदेशी जो भारत का वीजा लेते हैं, आपको मालूम है क्या रीजन है उनके इंडिया आने का? शाबाश, जिसको हिंदी में दूसरे शब्द में बोले अध्यात्म। बाकी 20% विदेशी जो भारत आते हैं वो टूरिस्ट की तरह आते हैं या मेडिकल टूरिज्म के लिए आते हैं। 80% आज भी भारत की उसी ब्रांड आइडेंटिटी के लिए, यानी जो सनातन धर्म ब्रांड आइडेंटिटी है, उसी के लिए विश्व से भारत में आते हैं। Are we together? समझ में आ रही है? एक्सीलेंट। पिछले 1000 साल में ये ब्रांड आइडेंटिटी हमारे जहन में, हमारे जहन में धूमिल होने लगी। बहुत सारे इन्वेजन्स हुए हमारे ऊपर, कल्चरल अटैक्स हुए हमारे ऊपर। जिसने भी हमारे ऊपर अटैक किया उसने अपना कल्चर थोपने की कोशिश की हमारे ऊपर, और उस सब के चलते हम भारतवासी अपनी ही ब्रांड आइडेंटिटी को भूलने लग गए। Thank god, आज से तकरीबन सौ सवा सौ साल पहले स्वामी विवेकानंद अठारह सौ तिरानवे में शिकागो स्पीच में वर्ल्ड पार्लियामेंट में इसी ब्रांड आइडेंटिटी को दोबारा स्थापित कर दिया उन्होंने विश्व की नजर में। और पूरा विश्व फिर से एक बार ये जान गया कि भारत की ब्रांड आइडेंटिटी सनातन है, और उसी सनातन धर्म से हम इतने विश्व प्रसिद्ध हुए थे हजारों साल पहले, हमारे पास इतना बल हुआ था कि हम सोने की चिड़िया बने थे। उसका आधार सनातन धर्म ही था। या are we together so far? Okay, very good. Sanatan Dharma का मगर मतलब क्या है? मैंने ये प्रश्न बहुत लोगों से पूछा, मैंने अपने बहुत आध्यात्मिक मित्रों से ये प्रश्न पूछा, मैंने अपने बहुत सारे साधना में जो लीन मित्र हैं उनसे भी ये प्रश्न पूछा। अजीब अजीब से कुछ आंसर आए मुझे। मुझे ऐसा लगा कि सनातन धर्म शब्द को ही हम नहीं समझ पा रहे हैं। हाँ? तो अगले कुछ मिनट लेते हैं इसको समझने के लिए, क्योंकि ये जीवन में बहुत काम आने वाला है आपके। सनातन शब्द का क्या अर्थ होता है? एटर्नल, चिरातीत, वह जो हमेशा से रहा है, वह जो हमेशा रहेगा, उसको बोलते हैं सनातन। धर्म, धर्म का क्या मतलब है? आमतौर पे धर्म से मतलब माना जाता है हिंदू धर्म, सिख धर्म, ईसाई धर्म। नहीं, ये धर्म का अर्थ नहीं है। इसके लिए हिंदी शब्द है, उसको बोलते हैं संप्रदाय। ये सब संप्रदाय हैं। तो फिर धर्म क्या है? धर्म जीवन जीने की कला या जीवन जीने के नियम, उसको धर्म बोलते हैं। और सिंप्लीफाई करते हैं, धर्म मतलब वह जो जोड़े और अधर्म मतलब वह जो तोड़े। Simple definition. फिर से रिपीट करता हूं तो आपकी आपकी Consciousness में ये घुस जाए। धर्म मतलब वह जो जोड़े और अधर्म मतलब है जो तोड़े। जोड़े किसको किससे? जोड़ने का मतलब दो चीजें होंगी जिनको जोड़ा जाएगा, राइट? तो धर्म तीन स्तर पे, तीन लेवल्स पे जोड़ने का काम करता है।
धर्म तीन लेवल्स पे जोड़ने का काम करता है। पहला लेवल, धर्म मनुष्य को मनुष्य के साथ स्वयं जोड़ता है। क्वेश्चन टाइम अगेन, क्या हम स्वयं से जुड़े हुए हैं? यस और no? Okay, I prove कि हम स्वयं से नहीं जुड़े हुए। किसी भी परिस्थिति में आपकी बुद्धि कुछ बोलती है करने के लिए, आपका मन कुछ और करना चाहता है, आपके शब्द आपके मुंह से कुछ और निकलते हैं और अल्टीमेटली आप कर्म कुछ और ही करते हो, राइट? अंग्रेजी में इसको बोलते हैं डिसइंटीग्रेशन, यानी आपके थॉट्स, आपके शब्द और आपके एक्शन तीनों डिसइंटीग्रेटेड हैं। इसी वजह से आप जीवन में चलते बहुत हो, पहुंचते कहीं नहीं। <laughs> Just because of this disintegration. या तो हम स्वयं से भी नहीं जुड़े हुए। एक और इसका उदाहरण जिससे आप और रिलेट कर पाएंगे, कल से मैं सोशल मीडिया पे कम समय बिताऊंगा या बिताऊंगी, it's a thought, but ये एक्शन नहीं कर पाते हो तुम लोग। कल से सुबह पांच बजे उठ के मैं पढ़ूंगा या पढ़ूंगी, और रात को मैं अब तो यूट्यूब के वीडियोस नहीं देखूंगा या देखूंगी, इंस्टाग्राम तो I will just not go, but तुम्हारा एक्शन वैसा हो नहीं पाता, right? Why? Disintegration of three things, thoughts, words and action. Are we together? तो पहले स्तर पे धर्म वह जो तुम्हें तुम्हारे साथ जोड़ दे। दूसरे तल पे धर्म वह जो तुम्हें दूसरे मनुष्यों से जोड़ दे। अभी क्या हम दूसरे मनुष्यों से जुड़े हुए हैं अपनी ही प्रजाति के, in the same species? Are we connected? नहीं। दूसरे को देख के ईर्ष्या होती है, जलन होती है, गुस्सा आता है, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। तो दूसरे तल पे धर्म वह जो मनुष्य, एक मनुष्य को सभी मनुष्यों से जोड़े। और तीसरे तल पे धर्म वह जो तुम्हें पूरी सृष्टि के हर तत्व से जोड़ दे, which means कि तुम किसी पेड़ को देखो तो तुम्हें एक अपना सा लगे, तुम एक नदी को देखो तुम्हें अपनी सी लगे, तुम पृथ्वी को देखो अपनी सी लगे, तुम सूर्य को देखो अपना सा लगे, इस पृथ्वी के, इस जगत के सभी तत्व तुम्हें अपने से लगे। तो तीन तल हैं धर्म को जोड़ने के। Are we together so far? धर्म समझ में आ रहा है हमें? अब ये जो मेन धर्म है, इसी को जनमानस तक, मतलब पब्लिक तक लेके जाने के लिए अलग-अलग संप्रदाय बने भारत में। भारत ने बहुत संप्रदायों को जन्म दिया। वैष्णवाइट्स, शैवाइट्स जो शिव को मानते हैं, जो विष्णु को मानते हैं, जो शक्ति को मानते हैं, जो सूर्य को मानते हैं, बुद्ध को मानते हैं, महावीर को मानते हैं, तो ये अलग अलग संप्रदायों को जन्म दिया। उद्देश्य क्या था सभी संप्रदायों का? सनातन धर्म। और धर्म क्या? वह जो जोड़े। बट इस जोड़ने के तरीके सबके अलग अलग थे। उन अलग अलग तरीकों ने अलग अलग संप्रदायों को जन्म दिया। Are we together so far? तो सभी संप्रदायों का लक्ष्य मतलब एक ही था, धर्म, बट तरीके अलग अलग थे, राइट? फिर भारत की तो उदारता महान है, फिर बाहर से देशों से बहुत से संप्रदाय भारत आए और हमने उनको भी स्वीकार किया, राइट? तो ये संप्रदाय बढ़ते गए। क्योंकि सभी के तरीके थोड़े थोड़े अलग थे, इसलिए थोड़े मतभेद होना स्वाभाविक है, राइट? मगर मतभेद होना मैंने बोला स्वाभाविक है, हाँ, इज इट राइट और रॉन्ग? ये स्टेटमेंट मेरी ठीक है या गलत? थिंक अबाउट इट, मैं पकड़ने वाला हूं तुम्हें अभी। मैंने स्टेटमेंट बोली कि सभी संप्रदाय जिनका उद्देश्य धर्म है, धर्म का मतलब जोड़ना, क्या इन्हीं सभी संप्रदायों में अलग-अलग मतभेद होना स्वाभाविक है? आधे रिस्पॉन्स आ रहे हैं यस, आधे रिस्पॉन्स आ रहे हैं no. Meaning we are disintegrated, meaning हम धर्म में अभी एस्टैब्लिश नहीं है। बहरहाल no, I support no as an answer. क्यों? अगर सभी का उद्देश्य क्लियर हो सबको कि धर्म का मतलब जोड़ना, मेरा तरीका ए तुम्हारा तरीका बी, तो मतभेद हो नहीं सकता अगर उद्देश्य क्लियर है। तो शायद कहीं सैकड़ों साल हजारों साल संप्रदाय जब बनते रहे तो अपने उद्देश्य से शायद भूल गए उद्देश्य, शायद कुछ ही और चीजों में ज्यादा अंगेज हो गए, राइट और रॉन्ग? जब भी तुम किसी और चीज में अंगेज हो जाते हो तुम मेन उद्देश्य से भटक जाते हो, यस और नो? ओके। तो ज्यादातर संप्रदाय किस चीज में ज्यादा व्यस्त हो गए और उद्देश्य से भटक गए? Think about it. शाबाश, किसने बोला है? जो तेज बोलिए। शाबाश, उन्होंने कहा फॉलोअर्स बनाने में, और शाबाश प्रीचिंग करने लग गए कि आप मेरे धर्म में आओ, जिसको अंग्रेजी में कन्वर्जन बोलते हैं। What else? अपने आप को स्ट्रांग और महान दिखाने में लीन हो गए। What else? यानी कि अगर आपने ये सब बातें सुनी, यानी धर्म या संप्रदायों का उद्देश्य बन गया मास मूवमेंट्स, ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़ना, राइट? क्या ये उद्देश्य सही था किसी भी संप्रदाय के लिए, या ओरिजिनल उद्देश्य क्या था? धर्म। Okay, are we together so far? Okay, next twist लाते हैं इसके अंदर।
अगर तुम अपने भीतर खंडित हो, डिसइंटीग्रेटेड हो, तो क्या तुम किसी और के साथ इंटीग्रेट हो सकते हो? तो क्या तुम समाज को इंटीग्रेट कर सकते हो? तो यानी धर्म को किस लेयर पे एस्टैब्लिश पहले होना होगा? स्व की, स्व की, सेल्फ की। और स्व पे एस्टैब्लिश होने के बाद ही सर्व की यात्रा शुरू हो सकती है। Are we together? पहले तुम्हें भीतर खुद से जुड़ना होगा और तभी सर्व के को जोड़ने की तरफ की यात्रा होगी। मगर संप्रदायों में फॉर्मूला उल्टा लग गया। हम सब भीड़ को इकट्ठा करने लगे साथ में, और व्यक्तिगत रूप से जो साधना होनी चाहिए, जो प्रेरणा मिलनी चाहिए, जो टीचिंग मिलनी चाहिए, उससे हमारा फोकस हट गया। ये एक बेसिक फंडामेंटल मिस्टेक हुई, जिस वजह से तीन हजार से ज्यादा संप्रदाय होने के बावजूद भी, हजारों साल होने के बावजूद भी, we still talking about world peace, और world peace नहीं हो पा रहा है, वॉर्स हो रही हैं। This is the reason for that. ये फंडामेंटल मिस्टेक है। Are we together so far?
Yes, sir.
तो इसको ठीक कैसे किया जाए? हेलो,
Sir,
शाबाश, किसने बोला? एब्सोल्युटली। और
ये वाली थिंकिंग चेंज करनी पड़ेगी कि हम खुद अपन, अपनी पर्टिकुलर कम्युनिटी को सुपीरियर मानते हैं एंड the opposite को इंफीरियर मानते हैं, तो इसकी, इस थिंकिंग को चेंज करनी पड़ेगी।
शाबाश, एब्सोल्युटली। दो चीजें जरूरी हैं दोस्तों इसके लिए करना। पहला, स्वयं पे काम करना धर्म के अनुसार। दूसरा, धर्म और संप्रदाय के अंतर को समझना। संप्रदाय is a vehicle, Sanatan Dharma is the destination. हाँ, डेस्टिनेशन हमेशा बड़ा रहेगा व्हीकल से। Vehicle can be changed but the focus is destination. हाँ, तो अगर हम ये दो चीजें करें तो डेस्टिनेशन को अपने जहन में हमेशा एस्टैब्लिश रखें और व्हीकल की रिस्पेक्ट, व्हीकल के प्रति ग्रैटिट्यूड, व्हीकल के प्रति सम्मान कॉमन रहे। अगर तुम मर्सिडीज में चल रहे हो तो मारुति को बुरा मत मानना, और तुम मारुति पे चल रहे हो तो ठेले को बुरा मत मानना, और तुम ठेले पे चल रहे हो तो पैदल चलने वाले को बुरा मत मानना। You should have equal respect for all the vehicles. हाँ, मगर तुम्हारा उद्देश्य डेस्टिनेशन पे रहे, जो मेरी परिभाषा के हिसाब से सनातन धर्म है। Are we together so far? Yeah. मैं बहुत ज्यादा बात नहीं कहूंगा क्योंकि ज्यादा कहने से, अ, आप लोग बोर हो जाते हो, मुझे मालूम है। हाँ, but I want you to think on these two objects again. मैं इसलिए इसको रीइटरेट कर रहा हूं। पहला, धर्म को वापस एस्टैब्लिश करना और world peace के लिए दो ही चीजें सबसे इंपॉर्टेंट हैं। पहला, You must be responsible for your own self. तुम्हें स्वयं में धर्म की एस्टैब्लिशमेंट करनी होगी। <clears throat> दूसरा, सनातन धर्म और संप्रदाय के बीच का पारिभाषिक अंतर समझना होगा। Once that is clear in your mind,
Yes, sir.
then nothing can stop you from achieving the destination. फिर तुम भटकोगे नहीं। हाँ, उद्देश्य क्लियर रखना। With that, thank you very much. Om Tat Sat.